हेलो गाइस, क्या हाल है सबके। आज का हमारा टॉपिक जो है वो है बैंक से related, bank related problems and their solutions. आप लोग जब बैंक जाते हैं तो दो प्रॉब्लम आप मोस्टली फेस करते हैं। नंबर एक, लंच टाइम है, अभी नहीं। नंबर दो, चार बज गए हैं, अब ये काम नहीं हो सकता। लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि ये दोनों ही चीज़ें according to Central Bank of India, RBI की क्या गाइडलाइंस हैं इन चीज़ों के लिए और कैसे आप इस चीज़ से निपट सकते हैं। बाकी जो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है बैंक की वो ये है कि वहाँ का जो स्टाफ आपसे बिहेव करता है, काउंटर नंबर तीन पे जाओ, काउंटर नंबर चार पे जाओ, यहाँ नहीं होगा, उनसे कहो, वो चीज़ एक अलग है। वो तो उसके तो हम हैबिचुअल हो गए हैं, उसको तो हमें बुरा नहीं लगता कि हमारे साथ ऐसा हो क्यों रहा है। सो, आप सपोज़ बैंक जाते हैं, मोस्टली एक से लेकर तीन तक बैंकों का लंच टाइम होता है। तो आप बैंक गए, आपको विड्रॉल करना है, डिपॉजिट करना है, चेक सबमिट करना है, कुछ भी करना है, आप वहाँ जाएंगे, आप उनसे कहेंगे कि हाँ, मुझे ये काम करना है, सपोज़ आपको विड्रॉल करना है, तो वो कहेंगे नहीं अभी लंच टाइम है। तो आ, दोस्तों ऐसा होता है actually according to RBI, Reserve Bank of India, bank का कोई निर्धारित लंच टाइम नहीं होता है। आप जिस भी टाइम बैंक जाएंगे आपको आपका वह काम बैंक के स्टाफ को करना होगा। अगर उनको लंच करना है तो वन बाय वन वो लंच करेंगे कि एक मेंबर जाएगा दूसरा मेंबर आ जाएगा, इस तरीके से। लेकिन वो आपसे ये नहीं कह सकते कि आ, ये काम नहीं होगा, लंच चल रहा है, एक घंटे बाद आना। लेकिन आ, इंडिया के लोग अनअवेयर हैं, उन्हें पता नहीं लॉस का, चीज़ों का, तो वो मान के बैठ जाते हैं चलो जी अब तो ये काम होगा ही नहीं। सेकंड चीज़ ऐसा होता है कि कभी-कभी हम आ, काम से लेट हो जाते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ होती है तो हमें बैंक जाना ज़रूरी होता है, तो उसमें साढ़े तीन चार बज जाते हैं। तो आपको गेट पे ही वॉचमैन कह देगा कि नहीं अब नहीं आना अंदर, कि क्यों, कि टाइम चार बज गए। ऐसा भी नहीं है। आरबीआई के अकॉर्डिंग जब तक बैंक का टाइम है पाँच साढ़े पाँच तक का, आपका कोई भी काम हो वो बैंक को करना होगा उस निर्धारित समय पे। तो ये दो चीज़ें हैं। लेकिन अगर आप सोचेंगे कि यार अगर हम ये चीज़ें कहें तो और वो नहीं माने तो फिर हम क्या करें, तो इसके लिए हर बैंक का एक ऑम्बड्समैन होता है, लाइक कि लोकपाल। अगर आपकी बात नहीं वहाँ मानी जा रही है, आपकी बात वैलिड है, आप सही कह रहे हो और स्टाफ आपसे ये कह रहा है कि नहीं ऐसा कहाँ है, कहाँ लिखा है, दिखाओ, ऐसा क्यों है, तो हर बैंक का ऑनलाइन जाकर एक, जैसे सपोज एसबीआई है, एसबीआई ऑम्बड्समैन, पीएनबी ऑम्बड्समैन, आपको गूगल क्रोम पे बहुत सारे रिजल्ट मिलेंगे जिसमें आपके पास कस्टमर केयर का ऑप्शन अवेलेबल है, वहाँ पे नंबर होगा, जो उस ब्रांच का नोडल ऑफिसर है, पूरी ब्रांच का, जहाँ जितनी ब्रांच उस, उसके अंडर में आती है, उसका कॉन्टैक्ट नंबर होगा और आप उस पर ईमेल होंगे तो आप जहाँ पे आप अपनी शिकायत कर सकते हैं। और फिर देखिए आप दो से तीन दिन के अंदर आपकी शिकायत का निस्तारण होगा और जो जिसने आपसे गलत व्यवहार किया है या आपके जो सिविल राइट्स है उनको नकारा है कि ये नहीं होता, ऐसे नहीं होता, कहाँ लिखा है, तो उस पर ज़रूर ही कार्रवाई होगी और उसको इस बात का पता चलेगा। अब मैं आपसे ये बात क्यों कह रहा हूँ, मैं क्यों समझा रहा हूँ आपको ये चीज़ें, मैं आपको ये चीज़ें इसलिए समझा रहा हूँ कि जो हमारे सरकारी दफ्तर हैं, मोस्टली लोगों ने असल में उनको ऐसा सोच लिया है कि यहाँ पे तो हमारा शोषण होना ही है, यहाँ पे तो ये ऐसा ही करते हैं, ये तो होता ही है। हमको वो मेंटलिटी ख़त्म करनी पड़ेगी। एक्चुअली जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसने हमें बताया है सॉवरेन। समझते हो सॉवरेन क्या होता है? सर्वप्रथम, यानी कि आपकी एक डिग्निटी है, आपकी एक इज्जत है। और आर्टिकल 14 राइट टू इक्वालिटी, अगर वो वहाँ कैशियर है ना और आप वहाँ पे बैंक कस्टमर हो, तो दोनों आप इक्वल हो। सोसाइटी में, भारत देश में हर नागरिक इक्वल है according to article 14 right to equality. So आप इस चीज़ को इग्नोर मत कीजिए, करा कीजिए कि ये तो होता ही है, ये तो चलता ही है। आप उनको एक्चुअली और हिम्मत देते हो कि कोई बोलता नहीं है। आप कहते हो कि यार कोई वो चलो कोई बात नहीं, सह लेंगे थोड़ा सा। ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप आने वाली नस्लों के लिए, जनरेशन के लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। अगर आप सवाल नहीं पूछेंगे, आप अधिकार नहीं मांगेंगे, आप उन्हें कानून नहीं बताएंगे कि मुझे पता है, तो वह आने वाले लोगों के साथ भी ऐसे ही करेंगे और ये सिस्टम ऐसे ही चलता रहेगा। इससे किसका फ़ायदा होगा? किसी का भी नहीं। समाज का शोषण होता रहेगा। समाज को जो है, जो आम लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, उनके साथ यही व्यवहार होता रहेगा, चलो जाओ, ये काम नहीं होगा, तब करेंगे, बाद में करेंगे। सो अवेयर होइए अपने राइट्स से, आपके सिविल राइट्स क्या हैं, आपके फंडामेंटल राइट्स क्या हैं, आपकी वैल्यू क्या है, आपकी डिग्निटी क्या है। कानून के दायरे में, तमीज़ के दायरे में रहकर सवाल पूछिए, बताइए कि मेरा ये अधिकार है और मेरे इस अधिकार की वजह से आपको मेरा ये काम करना पड़ेगा। अवेयर बनिए, सोसाइटी को अवेयर कीजिए। तो आज यही था। Thank you so much.